इस प्रश्न में ये कह रहे हैं ए और बी किसी काम को 12 दिन और 15 दिन में करते हैं, मतलब ए और बी दो व्यक्ति हैं, ए एक काम को 12 दिन में और बी 15 दिन में करते हैं। तो आपसे पूछ रहे हैं अगर दोनों मिलके काम करेंगे तो कितने दिन में करेंगे। तो इसका ना एक सबसे अच्छा जो है तरीका वो क्या है कि 12 और 15 दिन में काम हो रहा है, कित जो काम हो रहा है वो क्या यूनिट है ये तो हमें पता नहीं, तो ये हम अपनी मर्जी से मान सकते हैं। हम यहाँ पर वो यूनिट मानेंगे जो दोनों से क्या हो जाए, भाग हो जाए। तो अगर आप 12 के पहाड़े में देखें तो 60 आता है जो 15 से भी भाग होता है। तो मैं क्या करती हूँ कि ये जो 60 है ना, मैं मान लेती हूँ कि वो जो टोटल काम कर रहे हैं वो क्या है, वो 60 यूनिट है। तो 60 यूनिट काम ए 12 दिन में करता है और बी 15 दिन में। तो यानी कि एक दिन में अगर हम देखें तो एक दिन में जो है आपका ए कितना करेगा, तो अगर पूरा काम 60 यूनिट है और उसे करने में उसे 12 दिन लगते हैं तो एक दिन में कितना करेगा, 60 को 12 से भाग कर दे, यानी कि 5 यूनिट काम आपका जो ए है वो एक दिन में करता है। वहीं बी 60 यूनिट काम को 15 दिन में करता है, तो एक दिन में कितना करेगा, 60 को जब आप भाग करेंगे 15 से तो कितना आता है, 4 यूनिट, यानी कि एक दिन में ये 4 यूनिट करेगा। अब इन्होंने प्रश्न में कहा है कि ये दोनों मिलके काम कर रहे हैं, तो यानी कि एक दिन में ये दोनों मिलके कितना काम कर लेंगे, 5 और 4 9 यूनिट काम ये दोनों मिलके एक दिन में करते हैं। और पूरा काम क्या है, 60 यूनिट, जो कि इनको मिलके करना है। तो एक दिन में अगर 9 यूनिट करते हैं तो 60 यूनिट करने में इनको कितना टाइम लगेगा, तो चलिए जरा देखते हैं। तो इनको लगेगा बीस बटे तीन, अगर उत्तर में ये है तो आप ये कह सकते हैं, या और इसे आगे भाग करें तो छह तीन अठारह, दो बटे तीन जो है छह दिन दो बटे तीन आपका ये आंसर होगा कि इतने टाइम में ये लोग इस काम को पूरा कर लेंगे।